हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं नारियल के लड्डू की रेसिपी। अगर आपके पास नारियल का इस तरीके से पाउडर ना हो तो आप मार्केट में अवेलेबल रहता है, वो भी आप ले सकते हो। यहाँ पर मैंने दो नारियल का इस तरीके से पाउडर लिया हुआ है। अब कढ़ाई रख दी है मैंने गैस पे। इसमें सबसे पहले मैं milk powder डालने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम milk powder लिया था। इसको मैं हल्का भूनूँगी, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है हमें, सिर्फ हल्का सा थोड़ा सा इसको इसी तरीके से गैस पे भूनना है। यहाँ पे गैस की फ्लेम को आप याद रखिएगा, लो ही रखिएगा, हाई बिल्कुल नहीं करिएगा, ना मीडियम करिएगा, सिर्फ लो गैस पे इसको जल्दी जल्दी चलाती हूँ, हल्का सा भूनना है। देखिए पहले इसका कलर कैसा था, थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया। इसको मैं एक अलग प्लेट में निकाल लूँगी। उसके बाद सेम वही कढ़ाई ली है मैंने, इसको थोड़ा सा साफ़ कर लिया। अब जो हमारा नारियल था इसको हम भी हम गैस पे थोड़ा सा इस तरीके से चला लेंगे। इससे क्या है, ये नारियल जो है मैंने सूखा नारियल लिया है तो इससे क्या है, इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल भी रहता है, तो ये थोड़ा सा अगर हम गर्म होगा जैसे ही वो थोड़ा सा अपना ऑयल छोड़ देगा, तो हमें इसमें ज़्यादा घी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, आराम से हमारे लड्डू भी बन जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे आप मीडियम हाई या लो जैसी भी गैस रखना चाहो रख सकते हो। अब यहाँ पे मैंने इसको भी थोड़ा सेक लिया तो उसके बाद नीचे उतार लिया है। अब यहाँ पे भी दोनों नारियल भी हमारा गर्म है, milk powder भी हमारा गर्म है, तो इसको अच्छे से हम इस तरीके से मिला देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इस तरीके से मिलाते जाएंगे इसको। मिलाने से क्या होगा, एकदम मिल जाएगा और थोड़ा सा जो भी इसमें नारियल में जो भी घी सा निकलता है वो भी हो जाएगा। अब यहाँ पे कम से कम मैंने तीन बड़े चम्मच घी डाला है। अगर आपको लड्डू बनाना ना आए और घी की ज़रूरत पड़े तो आप और भी घी यूज कर सकते हैं।
अब यहाँ पे।
बड़े बर्तन में निकाल के मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया। इसको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हमें थोड़ा गीले गर्म में ही इसके लड्डू बनाने हैं। यहाँ पे मैंने चीनी ली थी एक कटोरी के साइज, आप अपने टेस्ट के अनुसार चीनी ले सकते हो। और चीनी को भी मैंने इसमें अच्छे से मिला दिया था। चीनी को मिलाने के बाद पिसी हुई चीनी ही मिलाइए। अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो मुझे ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने सिर्फ तीन चम्मच ही घी डाला था और इसके अब हम लड्डू बनाएंगे। तो इस तरीके से हाथ में लेते हुए इसके लड्डू बनाने, ये बहुत सॉफ्ट बनते हैं तो आपका टूटना भी रहेगा, लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, लड्डू आराम से बन जाएंगे। और थोड़ा ये गर्म रहे उसी में हमें फटाफट लड्डू बनाने हैं, एकदम ठंडा नहीं करना है, इतना गर्म होना चाहिए आप हाथ में लेकर थोड़ा सा आसानी से इसके लड्डू बना सके। तो मैंने एक लड्डू पहले ही बना दिए थे, ये मेरा दूसरा लड्डू बन चुका है। तो ये टूटेंगे लेकिन आप टेंशन ना लें, आराम से बन जाएगा। और अगर आपसे बिल्कुल थोड़ा ड्राई ड्राई सा लग रहा है तो आप क्या कीजिएगा, थोड़ा घी और मिक्स करके इसमें लड्डू बना दीजिए। मैं बहुत अच्छे लगते हैं लड्डू, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी। और बनाना भी बहुत इजी है, फटाफट से दस मिनट में लगते हैं बनाने में। अगर मेरी ये वाली रेसिपी पसंद है मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय।